एक बार मैंने इससे पहले चार्ट ट्रीडिंग बेस्ट और वीकनेस के उपर वीडियो बना रही है लेकिन उसमें एक ओवर्वीव देखा था आप बोल सकते हैं कि 50% हमने उस वीडियो में से खाता और आज डीटेल में हम लोग सीखने वाले और बहुत जादा डीटेल में कि यह सप्रेंट्थ और वीकनेस को यूज करके हम लोग फ्यूटेर का बैंक निफ्टी या फिर कोई भी स्टॉक का मौव को प्रिडिक्ट कर सकते हैं लेकिन वह तान एक को तेलीटें किसकी होती है तो मार्केट में काम करते हैंbart में काम करते यह करते हैं कि start करते हैं हम लोग exactly strength और weakness के strength मतलब power तो किसमें ज्यादा power है और weak कौन है यह हमको कैसे पता चलना है ठीक है तो सबसे पहले हमको यह मुव देखे क्या पता चलता है यह मुव है एक seller का मुव है अब यहां पर हम लोग सिर्फ इतना ही समझें कि यहां पर sellers आ गए फिर next time आप देख सकते हो थोड़ी से वीक sellers आ गए रहा इस momentum से इस momentum को compare अगर करोगे तो क्या यह momentum कम हुआ है या बड़ा है सबसे पहले वह चेक कर लेते हैं top से bottom तक देख लेंगे 231 points यह वाला momentum था right second momentum को अगर हम count करते हैं top से bottom तक यह 197 points का momentum था फिर third momentum अगर हम count करते हैं यहां से हां तक तो यह 118 points का momentum था तो पहले बाद 237 फिर 197 फिर 118 तो यह जो seller से यह seller कम हो गए राइट तो sellers अगर कम होते जा रहे है सेम लेवल से अगर बार बार आने के बाद तो उनको कौन टेकवर करने में easy होगा sellers अगर weak है तो buyers को easy होगा तो next move जो है first इतना बड़ा move आ गया फिर sellers ने try किया लेकिन कम sellers है और जो buyers थे वो अपने आपको maintain रख रहते तो next move भी बड़ा buyers कर सकते हैं ठीक होगे एक example अभी और दो तीन example और देख लेते हम लोग ठीक है जब मार्केट इससे डाउन जा रहा था रहा तो डाउन जा रहा था तब पहले एक green candle बना लिए इस तरह कि फिर नीचे आ गया फिर एक दो तीन candle इसको लगे इतना उपर जाने के लिए फिर उसको दूही इतना momentum किया फिर इतना momentum किया कम हो गया फिर इतना साही momentum किया क्या आपको यहां पे buyers कम होते हुए नई नजर आ रहे का support पर आता है यानि कि support पर बहुत लोग buy करते हैं तो हमको यह देख के पता चलता है कि यहां पर जो buyers है वह कम वायर से वीक वायर से तो वीक बायर से तो उनको कौन टेकवर कर लेगा sellers टेकवर कर लेंगे तो यहां पर sell side मार्केट आ ठीक है क्योंकि trend भी sell side था तो trend भी sell side है और buyers यहां पर वीक देख रहे तो हमको sell side जाने के लिए एक अच्छी opportunity मिल सकती है या फिर आप बोल सकते हो कि हम उसको consider ज्यादा कर सकते है उसकी probability ज्यादा है ठीक है अब होता क्या है फिर यहां पर market में इस तरह से sellers आगे फिर sellers इस तरह से आगे फिर छोटे sellers आगे फिर और कम sellers आग अज़या फिर यहां पर एक दो तीन चार पांच एस तरह से इतनेगे दो इसको यहां तका आने लिए फिर यहीं do मोमेंटम और मोमेंटम और मोमेंटम तो हम यहां पर हर हर चांस होते जा रहे कि वह लोग अगर कर पाते तो सबसे पहले थो सैलर को ले जाने में कौन है न बद करता है यहाँ आगर ज्यादा ट्रें नीचे होगा र annos को MA कर चलता है और फिर फ्योचर मोग उसका अब те अब यहाँ थैनको क्या देखता है यहां पर और फोड़ी और थोड़े आ गए फिर यहां पर थोड़े कम बायर्स है फिर और थोड़े कम बायर्स है यानि कि आप बोल सकते हूं कि यहां पर अगर इसे अफे होते हैं तो सेल मांगट सेलर किस से ले मार्ट को सीधा दक पालने घर दिसे टाइद हैं अज्ञू जर्क होते हैं इस अंगर्ट देले के शूटे-श्लर रेते नीचे छोटान चांट पिर नीचे जाता है तो यह मॉइलकूल भी नहीं फिर next time आगर आप देखते हो तो यहां पर बहुत देर market halt करता है फिर बाद में market इस तरह से नीचे आता है तो मतलब यहां पर sell side का जो momentum है अगर उसको होना होता तो market इतना ज़्यादा time pass नहीं करता तो sellers को अगर नीचे ले जाना होता market को तो क्या market इस सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं जाता तो यहां पर sellers भी के और यह last का move देखके हमको क्या पता जलता है कि last के move में बायर जादा dominant थे और sellers कम थे तो next day पर किस ने take over कर लिया buyers ने take over कर लिया क्योंकि market अपने आपको higher level पर ही hold कर रहा है ठीक है I hope आप समझ रहे हो इस example को ठीक है अब यहां पर देखते है market ने क्या किया यहां पर इतने sellers बुला लिया right थोड़ा सा इसका एंगल भी देखिए एंगल किस तरह से चेंज जोता है पहले यह वाला एंगल था फिर एंगल थोड़ा सा इस तरह से हो गया फिर एंगल सेलिंग के साइड ले जाने की कोशिश की लेकिन यह वीक सेलर से राइट एंगल भी इसका थोड़ा सा क्या हो रहा उपर उपर की तरफ जा रहा है ठीक है फिर मार्केट ने सेम लेवल पर ही होल्ट कर दिया मतलब सेलर में इतनी भी ताकत नहीं थी कि वह इतना मोमेंटम को रिपीट कर पाए फिर कौन टेक ओवर करेगा फिर फास्ट मोमेंटम उपर के साइड आ रहे तो स्ट्रेंथ और वीकनेस के बेस पे भी आप लोग इसको अनलाइज कर सकते हो मार्केट को की मार्केट किस तरह से जाता है ठीक है आई होप आपको यह समझ गया यह वीडियो क आइफि-, कर प्रैस को और सेलर क्या स्छल रउलैस को प्रैस बेहेड को प्रैस को कहते हैं तो बॉत है कर दिया गया है चार्टन्स पता है और अपदम संद्र है नहीं इस तरह से मार्केट चलता है तो प्रोबैबिलिटी आपकी बढ़ जाती है अगर आप इस तरह के अनलेसिस करते हो तो आयोग आपको पसंद आई ये वीडियो समझ में आया है क्या लोजिक है इसको आप रिपीटेट ली फॉलो करके जो आपकी एक्यूरसी है जो प्रोबैबिलिटी जो रिजल्ट्स है उसको इंप्रूव कर सकते हैं थैंक्यू फॉचिंग दिस वीडियो वाई सीव नेक्स्ट वीडियो थैंक्यू